ओम नमो नरायल नमशकार दोस्तो आप सबी का स्वागत है हमारे चैनल में दोस्तो आज हम बात करेंगे कन्या राशी के बारे में आने वाले अगले दो दिन 20 और 21 अपरेल आप के लिए कैसे रहने वाले हैं दोस्तो हमारा राशी फल चंद राशी पर आधारित हैं यह समय बेशाक मास के क्रिशन पक्ष का समय है दोस्तो आज के सराशी फल में हम बात करेंगे घर पर खाली बैठे लोगों की घर से काम करने वालों की और जरूरी सेवाओं से जुड़े लोगों की चलिए शुरुआत करते हैं दोस्तो बीस तारिक सौंबार को त्रो दशी तिथी रहेगी उत्तर भादर पदा नक्षत्र होगा और चंदरमा मीन राशी से गोचर करेंगे इस दिन शनी का नक्षत्र पूरे दिन बना रहेगा इस दिन रहुकाल का समय सुभे साथ बजकर सत्ताइस मिनट से लेकर नो बजकर पांच मिनट तक रहने वाला है रहुकाल के समय में किसी भी नए व्यशुब काम की शुरुआत नहीं करनी चाहिए दोस्तो बीस तारिक सोंवार का दिन कई मामलों में बड़े फाइदे लेकर आने वाला है और कुछ मामलों में आपको सावधानी भी रखनी होगी दोस्तो दिन की शुरुआत आप के लिए बहुत बहतर होगी आप अपने कामों की तरफ पूरी तरह फोकस्ट रहेंगे इस दिन आप अधिक मेहनत करना चाहेंगे अपने पुराने अधूरे कामों को निप्टाने के लिए आपकी सोच एक नई प्लानिंग त्यार कर सकती है आप अपने काम करने की नीती में कुछ बदलाव चाहेंगे और आप अपनी चतुराई से अपने मुश्किल कामों को आसान बना देंगे दोस्तो इस दिन आप को अपने व्यापार में विशीर सफलता मिलने का योग है इस दिन आप को पुराने उधार की वापसी भी होगी रुका हुआ धन भी मिलेगा और आप पैसा निकलवाने में भी कामयाब रहेंगे इस दिन करज की स्थिती समाप्त हो सकती है और करज खत्म करने के लिए नए रास्ते निकल सकते हैं इस दिन आप को अपने बड़े भाई से अपने बड़े भाई की उमर के दोस्तों से भी फाइदा होगा गुपत रूप से मदद प्राप्त होगी दोस्तो यह समय व्यापार में धनलाब का है जितनी ज़्यादा मेहनत आप करेंगे उतने अच्छे रिजल्ट इस दिन मिलने वाले हैं लेकिन इस दिन आप को रिस्क भी नहीं लेने चाहिए अकेले में बड़े फैसले ना लें और सोच समझ कर समझदार लोगों की राए लेकर चलें दोस्तों इस दिन आप को संतान सुख की प्राप्ति होगी बच्चों से जुड़ी हुई समस्याएं भी दूर होगी और पढ़ाई लिखाई में बच्चों का मन भी लगा रहेगा आपकी कंसंट्रेशन बहतर रहेगी इस दिन आप को पुरानी बिमारियों से भी छुटकारा मिलने वाला है यह समय आपके विवाहिक जीवन को खुशाल बनाएगा और आपकी लव लाइफ भी इस दिन खास रहेगी अपने पार्टनर के साथ फोन पर काफी समय बीटने वाला है और यह समय आपके लिए बहुत ही रोमान्चक होगा दोस्तो इस दिन आपको बड़ी मातरा में थनलाब हो सकता है लेकिन आपको आने वाले लाब को नुकसान में बदनने से रोकना है इस दिन अपने हाथ से कोई बड़ा मोका ना जाने दें और सुनहरे अफसर का फाइदा उठाना होगा दोस्तो इस दिन आपके दुआरा एक दम से लिए हुए फैसले ही आपको बड़ा बना सकते है बात करें नोकरी की तो आपको विशीश मान समान मिलेगा और आपको उनलाइन किसी भी तरह से इंटरनेट के मात्यम से भी शुब समाचार मिल सकते हैं यह समय नोकरी करने वालों के लिए बेहत खास होगा दोस्तो बात करें किस तारीक मंगलवार की इस दिन चतुर दशी तिथी रहेगी रेवती नक्षत्र होगा चंदरमा मीन राशी से कोचर करेंगे बुद का नक्षत्र पूरे दिन बना रहेगा इस दिन रहुकाल का समय दोपहर को तीन बचकर पैंतिस मिनट से लेकर शाम के पांच बचकर तेरा मिनट तक रहने वाला है कन्याराशी वालो मंगलवार का दिन आप के लिए सोंबार से ज़्यादा भाक्यशाली है यह दिन आप के सुखों को बढ़ाएगा और यह दिन आप के करियर में बहुत बड़ा उच्छाल ला सकता है नई नोकरी तलाश कर रहे लोगों को बहुत बड़ा शुब समाचार इस दिन मिल सकता है इस दिन आप फेमस हो सकते हैं अचानक से ही आपकी पद परतिस्टा बढ़ सकती है अचानक से ही बहुत बड़ा धनलाब भी आपको इस दिन हो सकता है इस दिन आपकी लोटरी भी लग सकती है और इस दिन आप अपने कामों के लिए बड़े रिश्क भी ले सकते हैं दोस्तों अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगे वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और सच्चे मन से ओम नमो भगवते वासु देवाय नमा चुरूर लिखें